हर चार दशक के बाद इन्वेस्टिंग की दुनिया में एक उल्लेखनीय बदलाव देखने में आता है। उन्नीस सौ तीस के दशक में value investing का समय था जब कंपनीज का वैल्यूएशन करने के लिए एक data driven information led approach सामने आया। उन्नीस सौ सत्तर के दशक में इंडेक्स फंड्स और E T F के जरिए passive investing को पॉपुलैरिटी मिली और पिछले दशक से हम factor investing का राइज देख रहे हैं जो एक्टिव और passive investing को एक पोटेंट पैकेज में जोड़ता है। अब ग्लोबल लेवल पर factor investing से लिंक्ड फाइनेंशियल प्रोडक्ट्स में एक पॉइंट दो ट्रिलियन डॉलर से अधिक इन्वेस्टेड है, जो निश्चित रूप से एक बड़ी संख्या है। ये नंबर भारत की तुलना में काफी बड़ा है। हालांकि पिछले बारह से अठारह महीनों में कई फैक्टर फंड्स की शुरुआत हुई है। इस दौरान फंड हाउसेज ने नई ऑफरिंग लाइनअप की हैं जिनमें वैल्यू, मोमेंटम, क्वालिटी और लो वॉलेटिलिटी जैसे प्राइमरी फैक्टर्स शामिल हैं। हम इस वीडियो में इन फैक्टर्स पर अधिक विस्तार से स्टडी करेंगे, तो आइए शुरू करते हैं। वैल्यू फैक्टर संभवतः सबसे अधिक डॉक्यूमेंटेड है और निश्चित रूप से इन्वेस्टमेंट इंडस्ट्री में सभी फैक्टर्स में इस पर सबसे अधिक स्टडी की गई है। सरल शब्दों में कहें तो वैल्यू फैक्टर इस आइडिया पर आधारित है कि लोअर वैल्यूएशन वाली कंपनीज अधिक रिटर्न जनरेट करती हैं। हमारा रिसर्च शो करता है कि ग्रोथ कंपनीज को उन तीस परसेंट स्टॉक के रूप में डिफाइन किया जाता है जिनका सबसे अधिक book value to market cap ratio है, और इसी प्रकार वैल्यू स्टॉक सबसे कम तीस परसेंट स्टॉक होते हैं जब इन्हें उसी अनुपात में सॉर्ट किया जाता है। इसलिए जहां book value to market cap ratio value को डिफाइन करने का एक तरीका है, S and P B S E value index एक अलग मेथोडोलॉजी का उपयोग करता है जो बुक वैल्यू, प्राइस, अर्निंग्स और सेल्स के अराउंड मैट्रिक्स के कॉम्बिनेशन के रूप में एक साथ आता है। In fact Indian mutual fund space के भीतर वैल्यू फैक्टर की दो टाइप की स्कीम्स होती हैं। सबसे पहले Nifty fifty value twenty fund है जो आई सी आई सी आई प्रूडेंशियल, कोटक और निप्पॉन इंडिया जैसे फंड हाउसेज द्वारा ऑफर किया जाता है, और फिर हाल ही में launched Motilal Oswal B S E enhanced value fund है। जैसा कि नाम से संकेत मिलता है, Nifty fifty value twenty index Nifty fifty companies की लिस्ट के भीतर बीस स्टॉक्स को फिल्टर करना चाहता है। ऐसा करने के लिए पहले कंपनीज को वेट्स असाइन किया जाता है, फिर कंपनीज को उनके द्वारा एम्प्लॉयड रिटर्न ऑन कैपिटल, उनके P E ratio, price to book ratio और उनके डिविडेंड यील्ड के आधार पर रैंक किया जाता है।
जैसे कि कोई कल्पना कर सकता है, एक high R O C E और डिविडेंड यील्ड और एक low P E and P B ratio इस वैल्यू सीकिंग स्कोरबोर्ड पर एक हाई स्कोर प्राप्त करता है। अब चूंकि आई सी आई सी आई प्रूडेंशियल, कोटक और Nippon India Nifty fifty value twenty fund सभी एक ही N S E stock selection methodology पर भरोसा करते हैं। तीनों फंड समान कॉन्स्टिट्यूएंट्स, वेटेजेस, परफॉर्मेंस और रिस्क ग्रेडिंग के साथ आते हैं और nifty फिफ्टी इंडेक्स के साथ तुलना की जाती है तो हम पाते हैं कि वैल्यू ट्वेंटी इंडेक्स ने पिछले पांच वर्षों में ब्रॉडर इंडेक्स से कहीं बेहतर परफॉर्म किया है और वॉलेटिलिटी ने निचले स्तर पर ऐसा किया है। वास्तव में जब हमने कई वर्षों में परफॉर्मेंस डेटा को एक्सपैंड किया तो हमने पाया कि आमतौर पर वैल्यू ट्वेंटी इंडेक्स रिटर्न दो हज़ार तेरह, दो हज़ार अठारह तथा दो हज़ार बीस के बेयर मार्केट को छोड़कर nifty फिफ्टी के आसपास होता है, जब वैल्यू इंडेक्स ने बहुत अच्छा प्रदर्शन किया था। इसे अलग तरीके से कहें तो वैल्यू फैक्टर बेयर मार्केट में रिलेटिवली अच्छा प्रदर्शन करता है, इसलिए ये ऐसा कुछ है जिसे इन्वेस्टर देखना चाहेंगे। मोमेंटम फैक्टर थोड़ा अलग है, कम से कम कॉन्सेप्चुअल लेवल पर, और ऐसा इसलिए है क्योंकि कॉन्सेप्चुअली ये फैक्टर कहता है कि जिन स्टॉक्स ने अपने पीयर्स की तुलना में अच्छा प्रदर्शन किया है वे शॉर्ट टर्म में अच्छा प्रदर्शन करते रहेंगे और वाइस वर्सा। दूसरे शब्दों में विजेताओं को जीतते रहने दें और हारने वालों को हारते रहने दें। इसलिए एसेंशियली मोमेंटम इन्वेस्टिंग थोड़ी बहुत एक हाई टर्नओवर ट्रेडिंग स्ट्रैटेजी की तरह है, जिसमें अपसाइड को कैप्चर करने के लिए लगातार स्टॉक में घुसने और उससे बाहर निकलने की जरूरत होती है। मोमेंटम इन्वेस्टिंग पर अधिक विवरण हमारे यूट्यूब चैनल पर दूसरे वीडियो में उपलब्ध है। इस वीडियो में मैं आपको nifty दो सौ मोमेंटम तीस इंडेक्स का एक क्विक स्नैपशॉट देना चाहूंगा, जो अब U T I, I D F C, Aditya Birla Sun Life, I C I C I Prudential तथा मोतीलाल ओसवाल सहित कई फंड हाउसेज के पास उपलब्ध है। जैसा कि नाम से संकेत मिलता है, nifty दो सौ मोमेंटम तीस इंडेक्स nifty दो सौ कंपनीज की सूची से तीस स्टॉक को फिल्टर आउट करता है। ऐसा करने के लिए एक प्री डिटर्मिन्ड मेथोडोलॉजी का यूज किया जाता है, जिसके बेसिस पे सिलेक्शन, नॉर्मलाइजेशन तथा वेटिंग क्राइटेरिया को मैनेज किया जाता है। और जहां खुद इंडेक्स को केवल एक साल पहले ही लॉन्च किया गया था, इसके बैक टेस्टेड रिजल्ट शो करते हैं कि मोमेंटम इन्वेस्टिंग का कई वर्षों से मजबूत प्रदर्शन रहा है। बेशक वर्ष दो हज़ार, दो हज़ार आठ, टू सम एक्सटेंट दो हज़ार अठारह तथा दो हज़ार बाईस के बेयर मार्केट के दौरान केवल कुछ दरारें दिखाई देती हैं। इसलिए अगर हम हिस्ट्री को यहां हमारे गाइड के रूप में यूज करते हैं, ऐसा लगता है कि मोमेंटम इन्वेस्टिंग स्ट्रैटेजी उस वक्त बहुत अच्छा प्रदर्शन कर रही होती है जब बाजार बढ़ रहा होता है, लेकिन तब बहुत अच्छा नहीं करती जब बेयर मार्केट का समय होता है।
मोमेंटम और वैल्यू जैसे फैक्टर्स के उलट इस बात पर कोई कॉन्सेंसस नहीं है कि क्वालिटी का वास्तव में क्या अर्थ होता है। अब आमतौर पर किसी कंपनी की क्वालिटी का पता उसकी हाई प्रॉफिटेबिलिटी होने, कम फाइनेंशियल लेवरेज के साथ उसका एक मजबूत बैलेंस शीट होने से चलता है और इन्हीं संकेतों का उपयोग S and P quality index द्वारा किया जाता है, जो किसी कंपनी की क्वालिटी को मेजर करने के लिए तीन सब फैक्टर्स का उपयोग करता है। एक, ये कंपनी का रिटर्न ऑन इक्विटी यूज करता है और समझा जा सकता है कि जितना हाई आर ओ ई होगा ये उतना ही बेहतर होगा। सेकेंडली, ये factor balance sheet accruals ratio का यूज करता है। ये एक्यूरल्स रेशियो जितना कम होगा उतना ही बेहतर होगा, क्योंकि हायर रेशियो का अर्थ कि कंपनी ने उन सेल्स के लिए कैश रिसीव नहीं किया जो वो पहले ही कर चुकी है। अंत में एक फाइनेंशियल लेवरेज रेशियो होता है जिसे कंपनी के कुल डेट के रूप में कैलकुलेट किया जाता है, जो उसके बुक वैल्यू से डिवाइडेड होता है। In fact Motilal Oswal S and P B S E quality index fund quality के उपरोक्त डेफिनेशन को बताता है, जबकि डी एस पी एवं यू टी आई द्वारा Nifty mid cap one fifty quality fifty schemes या एस बी आई और आदित्य बिरला सन लाइफ द्वारा nifty दो सौ क्वालिटी तीस स्कीम्स या एडलवाइज म्यूचुअल फंड की nifty सौ क्वालिटी तीस फंड जैसे अन्य स्कीम्स थोड़े अलग अप्रोच को फॉलो करते प्रतीत होते हैं। तुलना के लिए हमने nifty दो सौ क्वालिटी तीस इंडेक्स का यूज किया है और यहां टेबल शो करता है कि क्वालिटी फैक्टर का परफॉर्मेंस छह से आठ फीसदी के मॉडरेट बैंड में वर्षों के ऊपर और नीचे जाता है। इसलिए हम यहां आइसोलेशन में बहुत कुछ नहीं देख सकते हैं, लेकिन आपके फैसला लेने के लिए जब हम इस वीडियो के समरी पर पहुंचेंगे तो हम इन सब को एक साथ रखने का प्रयास करेंगे। और इसी के साथ आइए हमारे फोर्थ फैक्टर पर चलते हैं, जो है लो वॉलेटिलिटी। कन्वेंशनल ज्ञान से संकेत मिलता है कि अधिक रिस्क लेने के द्वारा हाई रिटर्न प्राप्त होने की संभावना होती है। ये ज्यादातर मामलों में काम कर सकता है, पर यह भी सच है कि ऐसे कई स्टडीज हैं जो प्रदर्शित करते हैं कि किस प्रकार लोअर रिस्क कोशेंट के साथ इक्विटी एसेट्स हाई रिस्क वाले इक्विटी एसेट्स को आउट परफॉर्म कर देते हैं। ये ऐसा अप्रोच है जिसने दो हज़ार आठ के ग्लोबल फाइनेंशियल संकट के बाद पॉपुलैरिटी प्राप्त की, क्योंकि ज्यादा इन्वेस्टर्स ने डिफेंसिव लेस वॉलेटाइल स्टॉक्स की मांग की, जिसका अर्थ था कि लो वॉलेटिलिटी स्ट्रैटेजी ने बेरिश या रेंज बाउंड मार्केट्स में अच्छा परफॉर्मेंस दिया। जैसा कि आप कल्पना कर सकते हैं, यहां विचार लीस्ट वॉलेटाइल स्टॉक्स को पिक करने का है और यहां वॉलेटिलिटी को आमतौर पर पिछले लगभग एक साल के लिए डेली प्राइस रिटर्न के स्टैंडर्ड डेविएशन के रूप में कैलकुलेट किया जाता है। इसी अप्रोच का यूज आई सी आई सी आई प्रूडेंशियल और कोटक द्वारा मैनेज्ड nifty सौ लो वॉलेटिलिटी तीस फंड में किया जाता है, जबकि यू टी आई और मोतीलाल ओसवाल स्कीम्स अपने कॉरेस्पॉन्डिंग ऑफरिंग्स में एस एंड पी के मेथोडोलॉजी का उपयोग करती हैं। इसलिए जैसे कि उम्मीद थी, लो वॉलेटिलिटी फैक्टर का निश्चित रूप से market cap factors Nifty fifty की तुलना में काफी कम स्टैंडर्ड डेविएशन था। लेकिन अगर रिटर्न आपके लिए प्राइमरी कंसिडरेशन है तो ब्रॉडर इंडिसेस के साथ एक तुलना ये प्रदर्शित करती है कि लो वॉलेटिलिटी फैक्टर पूरे अल्फा की पेशकश नहीं करता। वास्तव में ज्यादातर वर्षों में लो वॉलेटिलिटी तीस इंडेक्स ने केवल nifty पचास और nifty दो सौ के साथ ही मैच किया है, जो इस फैक्टर की यूटिलिटी पर सवाल खड़े करता है। हालांकि कई फंड लो वॉलेटिलिटी फैक्टर को अल्फा जैसे अन्य फैक्टर्स के साथ मिक्स करते रहे हैं, जिससे कि वो बेटर RETURNS प्राप्त कर सकें। अपने सबसे बुनियादी स्तर पर फैक्टर आधारित इन्वेस्टिंग केवल नियमों के एक सेट को डिफाइन तथा अप्लाई करने के बारे में है। हमने यहां चार प्राइमरी फैक्टर्स पर चर्चा की है। ग्लोबल एनालिस्ट फ्रेटर्निटी अपने इन्वेस्टर्स को बेंचमार्क को बीट करने वाले रिटर्न देने के सिंगुलर ऑब्जेक्टिव के साथ तीन सौ से अधिक अलग अलग फैक्टर्स के कॉम्बिनेशन का यूज करते हैं। इंडियन म्यूचुअल फंड स्पेस के भीतर हम देख रहे हैं कि नए फंड हाउसेज जैसे एन जे फंड हाउस भी फैक्टर आधारित इन्वेस्टिंग को अपना रहे हैं, यहां तक कि खुद को एक डेडिकेटेड फैक्टर आधारित एसेट मैनेजर के रूप में पोजीशन कर रहे हैं। लेकिन चीजों को सरल रखने के लिए आइए कुछ इंपॉर्टेंट लेसन्स को याद रख लें। सबसे पहली बात यह है कि विनर्स बदलते रहते हैं। मेरा मतलब है कि इस कलरफुल टेबल को देखें, नोटिस करें कि कैसे हर एक फैक्टर को टॉप दो रैंक्स में फीचर करने का एक अच्छा मौका मिला है। हालांकि वर्ष दो हज़ार बाईस को छोड़कर टॉप तीन के भीतर बने रहने के साथ मोमेंटम फैक्टर ने सबसे अधिक जीत हासिल की है। दूसरा पॉइंट जिस पर विचार किया जाना चाहिए वो है टाइमिंग एस्पेक्ट। आप देखें कि मार्केट के बुल फेज में ये मोमेंटम स्ट्रैटेजी है जिसने बेहद अच्छा परफॉर्मेंस किया है और nifty दो सौ टी आर आई को आठ परसेंट से अधिक के अंतर से पीछे छोड़ दिया है। वास्तव में मोमेंटम फैक्टर में अन्य तीन फैक्टर्स पर दस परसेंट से अधिक का अल्फा है, जो इसे बढ़ते मार्केट का बुल बना देता है। बहरहाल एक बेयर मार्केट में क्वालिटी और लो वॉलेटिलिटी फैक्टर्स ही हैं जो मोमेंटम, मार्केट कैप तथा वैल्यू फैक्टर को कम से कम दस परसेंट से बीट करते हुए गिरावट को रोकने में बेहतर काम करते हैं। अनिवार्य रूप से अगर आप एक इन्वेस्टर के रूप में मार्केट साइकिल्स की तर्ज पर इन फैक्टर्स को डायनामिकली एलोकेट करते हैं तो बेंचमार्क पर और अधिक अल्फा जनरेट किया जा सकता है। और मैं यहां छोटे नंबर्स की बात नहीं कर रहा, क्योंकि ये nifty पचास या nifty दो सौ द्वारा ऑफर किए जाने वालों की तुलना में आठ से बारह परसेंट तक अधिक हो सकता है। इसलिए ये आपके लिए विचार करने तथा कुछ होमवर्क करने के लिए था। लेकिन इतना कुछ कह चुकने के बाद मैं ये विश्वास करता हूं कि भारत में factor investing के लिए समय आ चुका है और इस फ्रंट पर और बहुत कुछ देखने की उम्मीद करते हैं।
हमेशा की तरह ईटी मनी चैनल आपको इस फ्रंट पर डेवलपमेंट के बारे में जानकारी देता रहेगा और ऐसे अपडेट्स के लिए इस चैनल को सब्सक्राइब करें। एक बार फिर समय निकालने के लिए आपको धन्यवाद और मैं एक और इंसाइटफुल वीडियो के साथ आपसे मिलने की उम्मीद करता हूं।
Mutual fund investments are subject to market risks. Read all scheme related documents carefully.